सिर्फ एक ऐसा कॉन्टिनेंट जहां पर इंसानों का इन्फ्लुएंस ना के बराबर है। ये इकलौता ऐसा एक कॉन्टिनेंट है जहां तो ना कोई देश है ना कोई सरकार है। हम बात कर रहे हैं दोस्तों Antarctica की। इसके पीछे एक बड़ा कारण ऑब्वियसली ये है कि ये दुनिया का सबसे ठंडा कॉन्टिनेंट है। यहाँ टेम्परेचर माइनस एटी डिग्री सेल्सियस तक जा सकता है और साथ ही साथ यहाँ पर 300 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से बर्फ़ की तूफान आते हैं जो आपको अंधा भी कर सकते हैं। साल भर में यहाँ पर सिर्फ 51 एम के अराउंड बारिश होती है और जब बारिश भी होती है वो गिरते ही बर्फ़ बन जाती है। तो ये दुनिया में एक ऐसी इकलौती जगह है जहाँ इंसानों का रहना नामुमकिन है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं हुआ कि दुनिया के अलग अलग देशों ने Antarctica पर कब्जा करने का ना सोचा हो। दोस्तों अगर हम इस मैप में देखें, फ्रांस कहता है ये एरिया हमारा है, नॉर्वे कहता है कि ये हिस्सा हमारा है, ऑस्ट्रेलिया इस पूरे राइट वाले एरिया पर कब्जा जमाना चाहता है। इसके अलावा ब्रिटेन, इटली, चिली जैसे देश भी Antarctica के कई हिस्सों पे अपना क्लेम जमाना चाहते हैं। तो यहाँ पर सवाल उठता है, आखिर कौन Antarctica पर रूल करता है? कौन कौन ऐसे मुल्क है जो Antarctica के कई एरिया को क्लेम करना चाहते हैं? तो चलिए दोस्तों, आज के इस video में हम इस पर डिटेल में बात करेंगे। हमारे साथ बने रहे video के अंत तक, क्योंकि ये video बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। अराउंड 350 बीसी की बात है। ग्रीक फिलोसफर एरिस्टोटल ने कहा था कि धरती एक्चुअली में गोल है। ग्रीक्स उस समय जानते थे कि धरती के नॉर्थ में आर्कटिक करके एक जगह है, उसे ये लोग आर्कटोस करके पुकारते थे। तो क्योंकि ये जानते थे धरती गोल है तो नॉर्थ में कुछ है तो साउथ में भी कुछ होगा। तो इन्होंने सोचा जो भी साउथ में है उसे हम नाम देते हैं एंटार्क्टोस, आर्कटोस का अपोजिट। यही से नाम आया था। कई सौ सालों पहले ही Antarctica नक्शों में दिखने लगा था। बहुत से एक्सप्लोरर्स ने जब एक्सपेडिशंस की दुनिया भर में, तो वो जानते थे साउथ में अगर हम जाएंगे धरती के तो वहाँ पे कुछ तो एग्जिस्ट करता है, लेकिन एग्जैक्टली क्या है वहाँ पर ये वो नहीं जानते थे। इसी रीज़न से जो फ्रेंच एक्सप्लोरर्स थे, जब उन्होंने नक्शा बनाया धरती का साल 1530 में, उन्होंने Antarctica को ड्रॉ ज़रूर किया। इसमें देखिए दोस्तों, लेफ्ट साइड में है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, राइट साइड पर साउदर्न हेमिस्फीयर। इस साउदर्न हेमिस्फीयर के बीच में सबसे बड़ी ज़मीन को इन्होंने नाम दिया है टेरा ऑस्ट्रेलिस इनकॉग्निटा, जिसका मतलब हुआ अननोन साउदर्न लैंड। इसके बाद साल 1773 में British naval officer James Cook पहले इंसान बन जाते हैं Antarctica सर्कल के साउथ में जाने वाले। ये करीब 130 किलोमीटर दूर थे Antarctica से जब इन्होंने अपनी शिप को वापस मोड़ा। हालांकि इन्होंने Antarctica को देखा नहीं, लेकिन इन्होंने आइसबर्ग ज़रूर देखे जिनमें रॉक डिपॉजिट्स पाए गए थे। Antarctica के और करीब जाना इतना डेंजरस था कि जेम्स कॉन्फिडेंस के साथ कहते हैं, I can be bold enough to say no man will ever venture farther than I have done and that the lands which lie to the south will never be discovered.
लेकिन इनके ये वर्ड्स करीब पचास साल के बाद गलत साबित हो जाते हैं। अब पहला इंसान कौन था जिसने Antarctica की ज़मीन पर कदम रखा था? ये बहुत ही कंट्रोवर्शियल माना जाता है। British American captain John Davis का मानना था कि वो पहले थे ये करने वाले, क्योंकि उनका जहाज़ भटक गया था और वो Antarctica में चले गए थे। साल 1895 में एक अनडिस्प्यूटेड लैंडिंग हुई थी जब एक नॉर्वेजियन जहाज़, जिसका नाम ही एंटार्क्टिक था, वो इसके किनारे पर पहुँच जाते हैं। इस जहाज़ में बैठे लोगों ने एक छोटी नाव उतारी जिसमें छः से सात आदमी बैठे थे। इस बोट में एक नॉर्वेजियन थे, कॉर्स्टिन बोरग्रेवनिक। ये कहता है कि वो बोट से पहले उतरे थे और उन्होंने कदम रखा था Antarctica की ज़मीन पर। लेकिन इसी बोट पर एक न्यूजीलैंड का बंदा था, अलेक्जेंडर। वो कहता है कि बोट को स्टेडी रखने के लिए वो पहले उतरे थे Antarctica की ज़मीन पर। मतलब सेम बोट पर दो इंसान आपस में ही लड़ रहे थे। इसके बाद नाइनटीन हंड्रेड्स के पहले 10-20 सालों को हीरोइक एरा बुलाया जाता है Antarctica एक्सप्लोरेशन का, क्योंकि कई सारी एक्सपेडिशंस की गई थी। इस समय में कई सारी साइंटिफिक डिस्कवरीज भी की गई। इसी समय हमें यह भी पता चला कि Antarctica में प्लांट्स भी उगते हैं जब मोसेस पाए गए Antarctica में उगते हुए। और इस एरा के बाद शुरू होता है Antarctica का कॉलोनियल पीरियड, जब बहुत सी कंट्रीज ने Antarctica पर कब्जा जमाने की कोशिश की। 1908 और 1942 के बीच में सात अलग अलग देशों ने अपनी सॉवरेंटी क्लेम करी इस कॉन्टिनेंट पर। ये देश थे Argentina, Australia, Chile, France, New Zealand, Norway और यूनाइटेड किंगडम। इसके अलावा कई और सारे देश थे, USA, Soviet Union, Japan, Sweden, Belgium, Germany, जो एक्सप्लोरेशन कर रहे थे, नई एक्सपीडिशंस कर रहे थे Antarctica पर बिना कोई टेरिटरी क्लेम करे। साल 1924 में यूएस के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट जो थे, उन्होंने अपनी ऑफिशियल पोजीशन अनाउंस करी Antarctica की टेरिटरीज के क्लेम्स को लेकर। इन्होंने कहा कि अगर कोई देश एक्चुअली में डिस्कवर करता है किसी नई ज़मीन की Antarctica में, इसका मतलब ये नहीं हुआ कि वो ज़मीन उनकी है। वो ज़मीन उस देश की तभी होगी जब एक्चुअली में कोई सेटलमेंट हो वो जगह पर, उस देश के लोग परमानेंटली आके वहाँ रहने लगे। वर्ल्ड वार टू खत्म होने के बाद ये देश और स्ट्रांगली लड़ने लगे आपस में Antarctica को हड़पने के लिए। इन देशों ने परमानेंट रिसर्च स्टेशन सेटअप किए Antarctica में। 1954 में ऑस्ट्रेलिया एक्चुअली में मेनलैंड Antarctica तक पहुँच जाता है और मैवसन स्टेशन बनाया, जो एक्चुअली Antarctica के कंटिनेंट के ऊपर था। एक साल बाद अर्जेंटीना ने भी बेलग्रानो बेस बनाया। वैसे दोस्तों, Antarctica में इतनी बर्फ जमी हुई है, ये बताना मुश्किल है कहाँ पे ज़्यादा बर्फ है और कहाँ बर्फ के नीचे ज़मीन है। इसलिए इस नक्शे में आप देख सकते हैं कि Antarctica की ज़मीन के बाहर कुछ आइस शेल्व्स है। इन आइस शेल्व्स को अलग अलग नाम दिया गया है। दोस्तों, अब आप इस पॉलिटिकल मैप को देखिए, ये जो ब्लू डॉट्स है ये अलग अलग देशों के आज के दिन के बेसिस है, रिसर्च स्टेशन है जो आज भी एग्जिस्ट करते हैं Antarctica पर।
अब नॉर्वे, ऑस्ट्रेलिया और फ्रांस ने जो क्लेम किया है Antarctica की ज़मीन को, ये बड़ा ही क्लियर दिखता है, ये कौन सी ज़मीन को क्लेम करते हैं और ना कुछ ओवरलैप हो रहा है यहाँ पे। लेकिन नक्शे के लेफ्ट साइड अगर हम देखें, चिली, ब्रिटेन और अर्जेंटीना ने जो क्लेम किया है, इनके जो क्लेम्स है ये आपस में ही ओवरलैप हो रहे हैं। साल 1950 में सोवियत यूनियन की सरकार एक मेमोरेंडम इशू करती है बाकी सारे देशों को कि कोई भी देश अगर सोवियत यूनियन से पूछे बिना ही टेरिटरी क्लेम करेगा Antarctica पर, तो हमारा देश किसी भी क्लेम को रिकॉग्नाइज नहीं करेगा। साल 1958 में अमेरिका के प्रेसिडेंट बाकी सरकारों को नोटिस इशू करते हैं और कहते हैं कि एक ट्रीटी होनी चाहिए जिससे कि ये इंश्योर किया जा सके कि Antarctica हमेशा एक आज़ाद और पीसफुल जगह रहे। इसके बाद फर्स्ट दिसंबर 1959 को वाशिंगटन में एक कॉन्फ्रेंस होती है इसको लेकर और एक एंटार्क्टिक ट्रीटी को साइन किया जाता है। इस ट्रीटी में तीन बड़ी चीज़ें करी जाती हैं। पहला, Antarctic को सिर्फ पीसफुल पर्पज़ के लिए यूज़ किया जाएगा। दूसरा, साइंटिफिक इन्वेस्टिगेशंस के लिए सबको आज़ादी होगी। और तीसरा, साइंटिफिक ऑब्जर्वेशन से जो भी रिजल्ट्स आएंगे वो सबके लिए फ्रीली अवेलेबल होगा। लेकिन एक इंटरेस्टिंग बात है इस ट्रीटी के बारे में, जो भी क्लेम किए थे इन देशों ने वो क्लेम्स अबॉलिश नहीं किए जाते, वो क्लेम्स ख़त्म नहीं होते। ये ट्रीटी उन क्लेम्स को टेम्पोररी सस्पेंड करती है। तो लीगली कहा जाए ये सारे देश उस टेरिटरी को आज भी क्लेम कर सकते हैं और वो ये आज कर भी रही है। ये जो Antarctica का पॉलिटिकल मैप है ये आज भी वैलिड है, जिसमें सबसे ज़्यादा शेयर है ऑस्ट्रेलिया का। इसलिए साल 1991 में एक एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन ट्रीटी भी साइन की गई, जिसे मैड्रिड प्रोटोकॉल भी कहा जाता है। इसी में ही था कि फाइनली ड्रिलिंग और माइनिंग एक्टिविटीज़ पर भी रेस्ट्रिक्शंस लगाई गई। ये चीज़ करनी बड़ी ज़रूरी थी। ऑयल की एक्सप्लोरेशन के नाम पर कितनी ही जगहों को तबाह किया जा चुका है दोस्तों। साल 1992 में एक स्टडी करी गई थी यूएस जियोलॉजिकल सर्वे के द्वारा, जिसने पाया कि Antarctica के नीचे 19 बिलियन बैरल्स ऑफ ऑयल है जिसे रिकवर किया जा सकता है। तो geopolitics की सेंस से अगर देखा जाए आज के दिन Antarctica एक देश नहीं है, लेकिन एक पॉलिटिकल टेरिटरी ज़रूर है, जहां पर कई सारे देश साथ में कोलैबोरेट करते हैं और पावर को अपने बीच इक्वली डिवाइड करते हैं। यहाँ पर आपकी क्या राय है दोस्तों, Antarctica का क्या फ्यूचर होना चाहिए? क्या इसी तरह सारी चीज़ें चलती रहें? नीचे कमेंट्स में लिख के बताएं। उम्मीद करते हैं video पसंद आई होगी। जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब और video दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। मिलते हैं अगले video में।